Hello friends, I am Neha और इस video में हम idioms Phrases के बारे में जानेंगे। इसमें ना ही ना तो आपको एक ट्रिक याद करने की ज़रूरत है और ना ही कोई रूट वर्ड। ये मैं आपको एक इमेजिनेशन के तौर पे याद करने का इसका तरीका बताती हूँ। ये बहुत अनोखा तरीका है। अब आइए हम आप पहले ये जान लीजिए कि जो मेरे चैनल है Brainfood, इस पे आपको BA program and government job से रिलेटेड English और जीके की रिलेटेड video मिलती है। तो अगर आपको कोई भी video देखनी हो तो आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। अब आइए हम स्टार्ट करते हैं idioms and phrases का first, man of few words. जैसे कि आपको ये वर्ड से ही देखने से पता चल रहा है कि मैन ऑफ फ्यू वर्ड्स मतलब जिसके पास बहुत कम वर्ड्स हो। It means वो जो बंदा चुप रहता हो या तो वो बोल ना पाता हो ज़्यादा। इस वजह से हम इसको इस तरीके से याद रख सकते हैं कि जिसके पास बहुत कम शब्द हो। तो ऐसे हमें याद हो गया ना ये कि मैन ऑफ फ्यू वर्ड्स का मतलब है कि चुप रहने वाला। तो ऐसे हमें इसको याद कर लेना है। अभी आप इसे एक कहानी की तरह ओनली समझते रहिए और एंड में मैं इस video के आपसे एक प्रैक्टिस सेट करवाऊंगी, तो आप देखेंगे कि आपको एक भी वर्ड का ऐसा मतलब नहीं होगा कि जो आपको याद ना हो, आपको मेरी सारी बातें याद आएंगी। तो आप बस इस video के एंड तक बने रहें। सेकंड है इन ब्लैक एंड वाइट। जैसे कि हमें पता है कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है इन ब्लैक एंड वाइट में, it means वो लिखित रूप में है। तो इससे हमें ये याद हो जाता है कि इन रिटन फॉर्म, कि जैसे हम ब्लैक पेन से वाइट पेज पे कुछ लिखते हैं ना, तो इस तरीके से हम इसको याद कर सकते हैं कि इन ब्लैक एंड वाइट, तो it means लिखित रूप में। अब हम आते हैं नंबर थ्री पर, मैन ऑफ मैनी वर्ड्स। इसका मतलब है वाचाल, it means जो बात करने में अच्छा हो। अब इसको हम कैसे याद कर सकते हैं? अब इसे हम जैसे देख, हमने पहले देखा कि मैन ऑफ फ्यू वर्ड्स मतलब था कि फ्यू वर्ड्स जिसके पास कम वर्ड हो, ऐसे ही मैन ऑफ मैनी वर्ड्स जिसके पास ज़्यादा वर्ड हो, मैनी वर्ड्स हो, तो इसे हम टॉकेटिव, गैरुलस और लोक्वाशियस कहते हैं। लोक्वाशियस में भी एक लोक्वा जो वर्ड है वो रूट वर्ड है। लोक्वा मतलब होता है बातचीत, जो मतलब बातचीत नहीं स्पीच, जो अच्छे से बोल पाता हो, तो उसे हम वाचाल कहेंगे ना। वैसे ही मैन ऑफ मैनी वर्ड्स को भी हम याद कर सकते हैं वा, वाचाल करके, it mean जो बात करने में अच्छा हो। Number fourth, black and blue. इसका मतलब होता है बुरी तरह से पीटने या चोट लगने के कारण लगे निशान। अब इसको हम कैसे याद कर सकते हैं? आपने ज़रूर देखा होगा जब आपको पिटाई पड़ती है तो क्या होता है, उससे हमारे शरीर पे ब्लैक और ब्लू ब्लू से जैसे खून जैसे जम जाता है, तो उसके कारण ब्लू ब्लू से दाग से निशान हो जाते हैं। तो इसको हम इस तरीके से याद कर सकते हैं कि he was beaten black and blue, कि पिटने के कारण क्या हो गया, वो लाल पीला हो नहीं जाते हैं। तो इससे हम इसको इस तरीके से लिंक करके इसको हम याद कर सकते हैं। ये सिर्फ आपको एक याद कराने का तरीका है, तो इसलिए इस बात को सीरियस मत लेना।
Fifth point, blue collar job. जैसे कि आपने देखा होगा कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं उनकी जो अधिकतर ड्रेसेस होती हैं वो कैसी होती है, ब्लू कलर की होती हैं। तो वह वो कैसा काम करते हैं, जो शारीरिक श्रम करते हो, इट मीन जो लेबर टाइप में होते हैं, जो शरीर से अपने जो काम करके मतलब शरीर उनका फिजिकल वो लगता है ना कि मेंटली। और जो जैसे आपने देखा होगा बैंक के जो ऑफिसर्स होते हैं इनका क्या काम होता है, मेंटली कोई भी वर्क होता है ना कि हाँ हमारा उसमें दिमाग खर्च हो रहा है, परंतु जो जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं वो भी जो ब्लू कलर की जो अधिकतर ड्रेसेस पहनते हैं उनकी क्या, वो क्या करते हैं, शारीरिक श्रम करते हैं। तो हम इसको आसानी से इस तरीके से याद कर सकते हैं, ब्लू कॉलर जॉब कैसी जॉब होती है, जो शारीरिक श्रम वाली नौकरी होती है, आज जॉब ऑफ मैनुअल लेबर। ऐसे ही एक ईडियम एक और है वाइट कॉलर जॉब, जिसे हम मानसिक श्रम वाली नौकरी कहते हैं। जैसे हमारे बैंक के ऑफिसर्स हो गए या किसी भी पोस्ट की जो ऑफिसर्स हो जाते हैं गवर्नमेंट, उनको हम वाइट कॉलर जॉब वाली वो कहते हैं, मतलब जॉब कहते हैं। तो इसलिए मानसिक श्रम वाली नौकरी उसे कहा जाता है, आज स्किल्ड जॉब जिसे कहते हैं हम। Sixth point, pluck the sands. इसका मतलब है बेकार का मेहनत का काम करना। इट मीन्स अब हम इसे कैसे याद कर सकते हैं, प्लग द सैंड, आप इसे समझ सकते हैं कि अगर हम एक रे, रेगिस्तान की जगह पे अगर हम खेती करना चाहें, क्या वहाँ पे खेती हो सकती है? नहीं हो सकती है। वहाँ पे इट मीन्स हम अपनी बेकार की मेहनत कर रहे हैं। और वही अगर हम अच्छी भूमि पर अगर खेती करने जाते हैं तो वहाँ पे हमें अपनी मेहनत का फल भी दिखाई देता है, उससे हमारी अच्छी फसल भी होती है। परंतु अगर हम वही दूसरी जगह अगर एक रेत में हम अपनी खेती करें, मतलब एक सैंड रेगिस्तान में अगर हम खेती करें, तो क्या वहाँ पे हमें कोई फल मिलेगा? हमारी मेहनत का कोई भी परिणाम नहीं मिलने वाला। इट मीन्स हम वहाँ पे एक बेकार की मेहनत कर रहे हैं। तो हम इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं। Seven point, strike while the iron is hot. आपने ये कहावत अक्सर सुनी होगी कि जब लोहा गर्म होता है तभी उस पर हमें वार करना चाहिए। वैसे ही जब सही समय पर काम करना चाहिए हमें कोई भी, तो इसका मतलब हम इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं कि आयरन जब लोहा जब गर्म होता है हम तभी उस पर वार करते हैं, तो हमारा कोई भी जो लोहे के हम शेप देना चाहते हैं वो हम दे सकते हैं। वैसे ही अगर हम सही समय पे कोई भी अपना काम करेंगे तभी वो ठीक प्रकार से हो पाएगा। तो इसको हम इस तरीके से लिंक करके हम इसको याद कर सकते हैं। To do something while there is still a good chance, जैसे हमारे पास कुछ गुड चांस हो हमें तभी उस सही सही समय पे सही काम करना, मतलब इसका अर्थ है। Eighth point, fish out of water. अब इसका मतलब है बेचैन व परेशान होना, not feeling easy and comfortable. Okay, अब इसको हम कैसे याद कर सकते हैं? जैसे हम एक मछली को अगर उसके पानी से निकाल देते तो वो कैसे तड़पने से लग जाती है और वो बेचैन सी हो जाती है। तो हम इसको इस तरीके से लिंक करके याद कर सकते हैं कि फ़िश आउट ऑफ वाटर का मतलब है बेचैन में परेशान होना।
नाइन्थ पॉइंट है पीस ऑफ केक, जिसका मतलब है बहुत आसान कार्य है। अब हम इसे कैसे याद कर सकते हैं? आपने देखा होगा कि अगर हमें केक के पीसेस बनाने हों तो वो आसानी से बन जाएंगे कंपैरिजन टू अगर आपको एक पत्थर काटने को दे दिया जाए तो आप उसे आसानी से काट सकेंगे नहीं, और वही आपको एक केक दे दिया जाए सॉफ्ट सा तो आप उसे ईजिली काट सकते हैं। तो इसको हम इस तरीके से लिंक करके याद कर सकते हैं कि कोई भी आसान कार्य it means piece of cake की तरह हो जाएगा। टेंथ पॉइंट है बर्न योर बोट, इसका मतलब है वापसी के रास्ते बंद कर देना। अब हम इसे इस तरीके से याद कर सकते हैं कि मान लीजिए आप कहीं गए समुद्र में, ठीक है, आपने अपनी नाव कहीं टापू पे उतारी और आपने क्या करा, उस बोट को वहाँ पे जला दिया। तो अगर वहाँ पे आपने उस बोट को जला दिया, क्या आप उस उस समुद्र के रास्ते से वापस घर आ पाएंगे? नहीं आ सकते। इट मीन्स आपने जितने भी वापसी के जो रास्ते थे वो बंद कर दिए अपने लिए। तो हम इसको इस तरीके से लर्न कर सकते हैं। इलेवन पॉइंट आ डार्क हाउस, इसका मतलब है अप्रत्याशित रूप से सफल प्रतियोगी। हम इसको किस तरीके से याद कर सकते हैं? आपने देखा होगा कि आर मतलब जो उन बच्चों को हम आर डार्क हाउस कहते हैं जिनको हमें लगता नहीं है कि हाँ वो बच्चे सफल हो सकते हैं, परंतु फिर भी वो बच्चे सफल हो जाते हैं, है ना। तो हम इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं कि जिस जिन बच्चे पे हमारा ध्यान नहीं जाता है, जो बच्चे बिल्कुल डम से लगते हैं, उनको हम क्या, हम उनके बारे में एक्सेप्ट एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते ना कि वो बच्चे पास हो जाएंगे। तो उसी तरीके से हम इसको इस तरीके से लर्न कर सकते हैं कि जो a dark house it means अप्रत्याशित रूप से सफल प्रतियोगी। ट्वेल्व पॉइंट है a dog with two tails, इसका मतलब होता है बहुत खुश। अब इसको हम कैसे याद कर सकते हैं? आपने देखा होगा अगर जो डॉग्स होते हैं अगर वो खुश होते हैं तो वो क्या करते हैं, वो अपनी पूंछ हिलाते हैं। तो जब वो अपनी पूंछ हिलाते हैं तो वो जब इतनी तेज़ी से हिलाते हैं कि हमें वो जो एक पूंछ होती है वो हमें किस तरीके से नज़र आने लग जाती है, जैसे कि वो दो पूंछ हो। तो हम इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं कि जो डॉग डॉग्स होते हैं वो हैप्पी होते हैं, तो it means a dog with two tails का मतलब होता है बहुत खुश होना। थर्टीन पॉइंट है every dog has its day, इसका मतलब है हर किसी का अच्छा दिन आता है। आपने देखा होगा कि सबका अपना एक ना एक दिन अच्छा दिन होता है। ये नहीं है कि जो व्यक्ति का बुरा दिन चल रहा है तो उसका वो बुरा दिन चलता ही रहेगा, कभी ना कभी उसका एक अच्छा टाइम भी आएगा। तो हम इसको, ये ईजी है तो इसको हम वैसे हमें याद रहेगा ये कि every dogs has its day, कि हर किसी का एक अच्छा दिन आता है। फोर्टीन पॉइंट वाइट एलिफेंट, इसका मतलब होता है महंगी चीज़ जो काम की भी ना हो। इट मीन्स आपने देखा होगा कि जो वाइट एलिफेंट होता है वो सिर्फ देखने में अच्छा होता है, परंतु जो हमारा जो नेचुरल जो हम एलिफेंट देखते हैं वो हमारे किस काम के लिए उपयोगी होता है ना, वो जैसे कि सवारी के लिए उपयोगी होता है या किसी भी चीज़ काम के लिए उपयोगी माना जाता है। परंतु जो वाइट एलिफेंट है ना तो वो हमें देखने को मिलता है और ना ही वो हमारे किसी काम का होता है। वैसे ही ये चीज़ें ये होता है कि an expensive item that is troubles और यूजलेस, जो हमारे किसी काम की नहीं होती हैं।
Fifteen point, wash one's hands, इसका मतलब है जिम्मेदारी या जवाबदेही से पल्ला झाड़ना। जैसे कि इसके वर्ड में ही लिखा हुआ है वॉश वन हैंड, कि हमने एक तरीके से अपना हाथ से वो कर लिया, झाड़ के साइड में हट गए कि हाँ हमारी ये कोई जिम्मेदारी नहीं है, तो हम इसको इस तरीके से याद रह सकता है ये हमें। तो इसकी English जैसे है कि to refuse to take a responsibility for something, कि किसी भी चीज़ की जो भी तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उससे तुम्हें दूर रहना है, मतलब जिम्मेदारी या जवाबदेही से पल्ला झाड़ना। सिक्सटीन पॉइंट, आ ग्रीन हॉर्न, इसका मतलब है अनुभवहीन, इट मीन्स इनएक्सपीरियंस्ड। अब हम इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं जैसे कि एक कच्चा आम होता है, आ ग्रीन हॉर्न, कि वो कच्चा आम क्या होता है, उसके पास कुछ भी अभी एक्सपीरियंस नहीं होता है। ए, एक तरीके से कच्चा आम मतलब जिसके पास कोई एक्सपीरियंस ना होना, तो हम इसको इस तरीके से लर्न कर सकते हैं। Seventeen point, beat the air, इसका मतलब है निसफल कोशिश करना। अब इसको हम कैसे याद कर सकते हैं, अगर आपने देखा होगा अगर हम beat the air it means हम हवा में अगर हाथ पैर हिलाते हैं तो क्या कुछ हमें मतलब वो हो सकता है, हम उस हवा को मार सकते हैं, पीट सकते हैं, नहीं वो मार सक पीट सकते हैं। तो इसका मतलब ये क्या है, तो हम एक तरीके से एक कोशिश कर रहे हैं जो सफल नहीं हो सकती। तो हम इसको इस तरीके से ही हमें याद रहेगा कि अगर हमने हाथ पैर हवा में मारे पीटे तो उससे कोई भी हमें कुछ भी फल नहीं मिलता है, वो हमारी एक असफल कोशिश होती है जो हम करते हैं। Eighteen point, white collar job, इसका मतलब है मानसिक श्रम वाली नौकरी करना। आपने अधिकतर देखा होगा कि जो बैंक के ऑफिसर्स होते हैं या जो बड़े-बड़े एम्प्लॉयमेंट में मतलब जो काम कर रहे होते हैं एम्प्लॉय, वो कैसी ड्रेसेस पहनते हैं, हमेशा वाइट शर्ट और ब्लैक पैंट पहनते हैं। इट मीन्स वो कैसी जॉब होती है जो मानसिक, जिसमें हमें दिमाग खर्च करने की ज़रूरत पड़ती है, वो उस टाइप की जॉब्स का काम करते हैं। ये तो ना कि लेबर की तरह वो पत्थर काटने का या घर बनाने वाला काम कर रहे हैं, वो कैसा काम करते हैं, वो शारीरिक काम ना करके वो मानसिक काम करते हैं। तो हम इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं कि जो वाइट कॉलर जॉब होती है वो कैसी जॉब होती है, जो मानसिक श्रम वाली नौकरी कहलाती है। Nineteen point, within a stone's throw, इसका मतलब है थोड़ी सी ही दूरी पर। इट मीन्स जब हम पत्थर एक फेंकते हैं तो क्या वो पास ही में तो ज़्यादा गिरता है, अगर हम चाहते हैं तो उसको पत्थर को वापस लेके भी आ जाता है, अगर हम ज़्यादा ज़ोर से पत्थर ना फेंके तो। तो इसका मतलब क्या है कि तुम्हारा घर जो है वो थोड़ी ही सी दूरी पर है। तो हम इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं कि जितनी दूर मैं पत्थर एक फेंकता हूँ तो उतनी दूर तुम्हारा एक घर है। तो हम इसको इस तरीके से इसको लर्न आराम से कर सकते हैं, इसमें कोई डिफ़िकल्टीज नहीं होंगी। ट्वेंटी पॉइंट, वाइट फेस्ड, इसका मतलब होता है डर या ख़राब सेहत के कारण पीला होना। इट मीन्स आपने, आपने देखा होगा कि अगर हम किसी चीज़ से डर जाते हैं तो हमारा कैसा फेस हो जाता है, बिल्कुल वाइट फेस हो जाता है। जब पापा, अगर हमने कुछ गलत काम किया होता है, अगर पापा हमसे पूछने रहते हैं तो हमारा कैसा फेस पड़ जाता है, एकदम पीला, और बिल्कुल हम डर के कारण हमारा फेस बिल्कुल वाइट हो जाता है। तो हम इसको इस तरीके से इसको याद कर सकते हैं, आपको कोई डिफ़िकल्टी इन सब चीज़ों में नहीं होनी चाहिए।
अब हमने ये ट्वेंटी idioms Phrases को अच्छे से याद कर लिए हैं। अब आप देखना प्रैक्टिस सेट जब आप लगाएंगे ना तो आपको इनमें से किसी भी वर्ड को याद करने के लिए ज़्यादा दिमाग पर जोर नहीं देना पड़ेगा और आपको एकदम कहानी की तरह वो चीज़ याद आ जाएगी कि हाँ इसका मतलब ये होता था। अब हम लगाते हैं प्रैक्टिस सेट। फर्स्ट है वाइट एलिफेंट। अब इसका मतलब आपको याद आ रहा होगा कि हाँ वाइट एलिफेंट वो किसी काम का नहीं होता और बहुत महंगा भी मिलता होगा आखिर में, तो इसका मतलब है महंगी चीज़ जो किसी काम की ना हो। सेकंड है wash one hand. Wash one hand means जब हम किसी अपनी, अ, हाथ हम धो लेते हैं किसी जिम्मेदारी या किसी रिस्पॉन्सिबिलिटी से, तो इसका मतलब यही है कि जिम्मेदारी व जवाबदेही का को झाड़ देना, मतलब उसका पल, उससे पल्ला झाड़ देना। थर्ड है a dog with two tails. अब, अब, अब आपको ये याद होगा कि डॉग जब बहुत खुश होता है तो क्या करता है, वो अपनी पूंछ हिलाता है, तो पूंछ हिलाता है तो उसकी टेल्स कैसे नजर आती है, दो तरीके से नजर आने लगती है, तो लगता है कि दो पूंछ हो। तो हमें, हमें ये याद आ गया कि हाँ डॉग कब क्या करता है, खुश होने पे अपनी पूंछ हिलाता है, तो वो बहुत खुश होता है। फोर्थ है white collar job. White collar job कैसी जॉब होती है, जो जैसे जो जो व्यक्ति बैंक में काम करता है या बड़े-बड़े ऑफिसेज में जिसमें कैसा काम करना पड़ता है, हमें मानसिक ना कि मेंटली काम करना पड़ता है, ना कि शारीरिक काम। तो हमें ये इससे अच्छे से याद होगा कि इसका मतलब है वाइट कॉलर जॉब। अब आता है फिफ्थ पॉइंट, वो है फिश आउट ऑफ वाटर। इसका हम तुम्हें आपको याद होगा कि जब हम मछली को अगर पानी में से निकाल देते हैं तो वो कैसे होने लग जाती है, वो बेचैन होती है, वो परेशान होने लग जाती है, कितना भी तो वो तड़पने से लग जाती है। तो इससे हमें ये याद है कि फिश आउट ऑफ का मतलब है बेचैन व परेशान होना। अब आपने प्रैक्टिस सेट भी लगा लिया है। अगर आपको मेरी video ज़री से भी हेल्पफुल लग, लगती है तो आप प्लीज़ इसे लाइक करें, और अगर आपको और ऐसी ही और इंफॉर्मेटिव वीडियोस चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपको इस चैनल पे, अ, डेली बहुत यूज़फुल वीडियोस हमेशा प्रोवाइड होती रहेंगी। video के एंड तक बने रहने के लिए आपका thank you so much. Next video में हम फिर आपसे मिलेंगे और ऐसे ही कुछ और इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग video के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे।